नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल सैनी अपने यूट्यूब चैनल स्मार्ट ऑटो कार इंश्योरेंस में आपका स्वागत करता हूं। रोज़ की तरह आज मैं भी आपसे एक नए टॉपिक के बारे में बात करूंगा, जो है legal liability to employees. Legal liability to employees क्या होता है और हमें अपनी पॉलिसी पे किस तरह इसे ऐड ऑन करा सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले ये जान लीजिए कि legal liability to employees क्या होता है। ये ज़्यादातर कमर्शियल गाड़ियों में यूज़ होता है। कमर्शियल गाड़ी यानी कि बस, पिकअप्स, इन चीज़ों में ये सबसे ज़्यादा यूजुअल रहता है। क्यों? क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा जो अपने मान लीजिए प्लांट्स रहते हैं उनमें एम्प्लॉयज़ भरा के जाते हैं, या फिर कोई बड़ा संस्था है यहाँ पे काफ़ी लोग एम्प्लॉयज़ काम करते हैं और वो एम्प्लॉयज़ द्वारा ही मतलब चलाया जाता है, या फिर एम्प्लॉय को ही हम बस में बिठा के और उसके घर तक छोड़ने की व्यवस्था अगर कोई कंपनी करती है तो उस स्थिति में legal liability to employees बहुत ज़रूरी है। अगर आप अपनी गाड़ी में legal liability to employees add on करा लेते हैं, मान लीजिए कि आपकी गाड़ी का अगर एक्सीडेंट हो जाता है या किसी प्रकार की कोई क्षति अगर हो जाती है, तो आप सभी एम्प्लॉयज़ को अपनी गाड़ी में बैठने के साथ ही उनका बीमा भी कवर प्रदान कर देते हैं। तो दोस्तों, जैसे ही आप भी अपनी नई गाड़ी को लो या फिर कोई कमर्शियल गाड़ी बस ले रहे हैं या फिर कोई अलग सा कोई सामान ऐसा ले रहे हैं जिससे आप अपनी पर डे कमर्शियल गाड़ियों में चला रहे हैं या फिर सवारी भरने के साथ ही या पैसेंजर को छोड़ने का काम अगर आप कर रहे हैं, तो सबसे पहले आप भी अपनी गाड़ी में लीगल लायबिलिटी टू एम्प्लॉयज़ ज़रूर ऐड ऑन करवा लें, जिससे ये होगा कि आपकी गाड़ी में अगर किसी व्यक्ति को जो बैठा हुआ है या फिर जो व्यक्ति ट्रैवल कर रहा है उसको अगर कहीं पे भी चोट या क्षति आती है या फिर उसकी अगर इस दुर्घटना में मृत्यु हो जाती है, तो इंश्योरेंस कंपनी जो उसके नियम जो आपने पॉलिसी कराई हुई है उसकी पॉलिसी पर उसके अकॉर्डिंग ही उसको अप, उसका मुआवजा मिल जाता है। और अगर उसमें व्यक्ति घायल भी हो जाता है तो इंश्योरेंस उसका पूरा जो क्लेम है वो प्रदान करती है। तो दोस्तों, जुड़े रहिए मेरे यूट्यूब चैनल smart auto car insurance से और इंश्योरेंस से लेटेस्ट जानकारी पाने के लिए सबसे पहले मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन अवश्य दबाएं, जिससे जो भी मैं अगला अगला वीडियो आपके साथ शेयर करूं या फिर जो भी मैं अपनी वीडियो अगली वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक अवश्य पहुंचे।